आइए आज हम आप लोगों को बताते हैं टेंस के बारे में। आखिर टेंस क्या है? तो देखिए, जो टेंस होता है, इंग्लिश होती है, इसकी स्पेलिंग होती है T E N S E. Tense की हिंदी होती है काल कहिए या फिर समय कहिए, ठीक है। तो टेंस का मतलब क्या है, यानी काल या समय। अब ये देखिए समय कितने प्रकार का होता है, तो समय तीन प्रकार का होता है। कितने प्रकार का? तीन प्रकार का। एक समय जो बीत गया, एक समय जो बीत गया, जिसे हम क्या कहते हैं, भूतकाल। इंग्लिश में कहते हैं इसको पास्ट टेंस, यानी जो समय बीत गया उसे कहते हैं भूतकाल या फिर कहिए पास्ट टेंस। एक तो समय ये हो गया जो बीत गया, जिसे हम इंग्लिश में पास्ट टेंस कहते हैं या फिर भूतकाल कहिए। दूसरा समय होता है वर्तमान काल, वर्तमान काल जिसे हम कहते हैं ये क्या हो रहा है, चल रहा है। इंग्लिश में कहते हैं प्रेजेंट टेंस। यानी कि दूसरा सम, समय क्या है, जो चल रहा है, यानी कि जो चल रहा है उसी कहते हैं वर्तमान काल या फिर इंग्लिश में ये प्रेजेंट टेंस। तो हमने आपको दो समय के बारे में बताया, एक जो बीत गया जिसे हम भूतकाल यानी कि पास्ट टेंस कहते हैं। दूसरा समय है जो चल रहा है, यानी कि जो चल रहा है उसे हम कहते हैं प्रेजेंट टेंस या फिर कहिए वर्तमान काल। अब तीसरा टेंस है फ्यूचर टेंस, फ्यूचर टेंस जिसका मतलब होता है आने वाला समय, आने वाला समय, या फिर इसको कहिए भविष्य काल, भविष्य काल। तो ती, तीसरा टेंस क्या है, यानी कि तीसरा समय क्या होता है, आने वाला समय, या फिर इसको कहिए भविष्य काल या फिर इंग्लिश कहिए फ्यूचर टेंस। तो हमने आपको तीन समय के बारे में बताया, यानी कि टेंस के तीन प्रकार होते हैं, यानी कि समय तीन प्रकार होता है, एक जो बीत गया और एक जो चल रहा है और एक जो आएगा। यानी कि जो बीत गया उसका मतलब भूतकाल यानी कि पास्ट टेंस, जो चल रहा है उसका मतलब वर्तमान काल यानी कि प्रेजेंट टेंस, और जो आने वाला है उसका मतलब होता है भविष्य काल यानी कि फ्यूचर टेंस। अब।